01 BTC को मैं sell कर रहा हूँ, मेरे पास है 0.43 BTC, मेरे को मिलते है 144.19, मैं कहर रहा हूँ मेरे को आप 144 में ही बेज दो, मेरे को अगर इतने बेजते हो, I am okay, मैंने click कर दिया sell, जैसे ही मैंने sell किया, मेरे लिखा हूँ आ गया success, मेरे BTC आप देख रहे होके घड़ गए है, 0.42 रह अब मैं पेज को refresh कर लेता हूँ, अब मैंने पेज को refresh किया है, नीचे देख रहा हूँ कि इस वक्त ये order पे डला हुआ है, याने कि अभी भी मेरे को मेरा 1 BTC, 0.01 BTC sellout नहीं हुआ, this is on order, क्योंकि bitcoin का price गिर गया है, वीडियो बनाते बनाते ही 14,337 आ गया है, तो मैं इसको कर देता हूँ, cancel और छोटे price को अपने 0.01 BTC बेजता हूँ, तो जैसे मैंने आपको बताया था, मैं अभी के अभी ही फैदा मिल जाता, मैं इसको कर देता हूँ, 300 and, oh my god, bitcoin और गिर गया है, 295 चला गया, वीडियो बनाते ही मैंको फैदा हो जाना था, but anyhow, मैं तो 0.00 मैंने कहा, मेरे को इतने में बेद दो, इसको bitcoin को तब भी क्या होता है, हो गया, मेरा bitcoin 0.01 BTC बिग गया, और 142 USDT मेरे हाथ में आ गए, अब अभी bitcoin का rate का चल रहा है, 14250, अभी अगर यह और गिर जाता है, और हो जाता है, 14000 USDT, तो मेरे को 250 USD का फैदा मिलता है, मैं लगी मेरा 0.01 BTC convert हो जाएगा, 0.011, तो this is how आप अपने bitcoin को बेज सकते हो, USDT में जब भी आपको कोई news लगे, कि bitcoin अब गिर सकता है, अब अगर आप चाहते हो, कि अब आपको लग रहा है, कि bitcoin अब बढ़ेगा, और अचानक वो 12000 डॉलर आ गया है, अब आप बाई करने ज 5, मेरे को कितने में मिल रहा है, इतने में, मतलब कि मेरा इस वक्त थोड़ा सा घाटा हो रहा है, लेकिन मेरे को तो सरब आपको example दिखाना था, तो मैं इसको कर देता हूँ, इसको by success, देखिए मेरे BTC, मेरे account में वापस आगे, छोटी मोटी fees कटी, वो benance को जो भी फैदा ह हुआ, बट आपको एक example मिल गया, how to convert our BTC into USDT and convert USDT into BTC, बट इससे होगा क्या, हमें एक बहुत अच्छा फैदा उठा पाएंगे, BTC के fall and up जाने की बात-बात, हमें अपने BTC को बेचने की जरुत नहीं पड़ेगी, हमारे BTC trading करके ही automatically बढ़ते and घटते जाएंगे, बढ़ भी सकते है, तो basically काफी location पूछते थे, कैसे करना है, Bitcoin को USDT में convert, तो this is the method friends, अब मैं यही method आपको दिखा देता हूँ, पोलोनिक्स के ओपर, पोलोनिक्स के ओपर भी same procedure है, Bitcoin, Ethereum, XMR and USDT, USDT पे हमने click किया, उसके बाब BTC पे हमने click किया, तो यह market खुल गी BTC और USDT की, अब हम यहाँ पे लिख सकते हैं, हमें कितने BTC का चाहिए, हमने लिख दिया 0.01 का, वो करें 146 USDT आपको मिल जाएंगे, हम click करेंगे, buy, buy होने के बाद हमारे account में आ जाएंगे क्या, USDT, हम उसके बाद sell कर देंगे, अपने USDT को, और जब sell कर देंगे हमने USDT को, हमरे को क्य मिल जाएगा, again, Bitcoin, very simple process, Poloniex, Bittrex, Binance या कोई भी exchange पे same procedure follow होता है, और इस तरीके से हम अच्छा खासा amount, और Bitcoin बढ़ा सकते हैं, जब भी Bitcoin की speculation की बात की जाए, market के अंदर कोई news आए, right now आप देख रहेते, Bitcoin 14, 250 हो गया था, अब 291 हो गया है, मैंने अगर उसको बेचा है, higher amount पे, lower पे जाके मैं उसको buy कर सकता हूँ, simple, अगर आप लोगों को डर लगता है, कभी कबार Bitcoin के उपर की Bitcoin का क्या होगा, you can convert them into USDT, उमीद करता हूँ friends, आपको सभी steps, सभी बाते clear होगी होगी, और इस वीडियो की वज़ा से आप लोग अच्छा खासा पैसा घमा पाएंग Bitcoin के अंदर जो कि हम कई वी कबार insecure हो जाते थे, अब वो insecurity खतम हो जाएगी, thanks friends, हमेशे अपना support बनाए रखने के लिए, ये वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को like जरूर करे, comment जरूर करे, share जरूर करे, ताकि मैं अपना काम continue रखों, जारी रखों और